बारी बारी से बोलिए आँ ठीक है बारी बारी से बहां बोलिए अनय काज अस्थगान जो बहुत महत्पूर्ण है जो हजूर राज के नियोजित मादमिक उच्छ मादमिक अलब संक्यक एवं संस्कृत बिहार के अनकोटी के शिक्षकों का बिध्यालों के समान कार्ज के लिए समान बेतन लागू होने से गंभीर इस्थिती उत्पन हो गई है अनुदानित बिध्यालों महा बिध्यालों में भी अनुदान का भुकता नहीं हो रहा है सिक्षक सिक्षेतर कमचारी अंदोलन के पच्छ में है अता मैं सदन से हज़ोर नए नए मानिये सदस इसी हाउस में कई बार और आपको मैं बता दो हज़ोर जो परतीपंच में हमारे जो उपमुख मंतरी जी थे उन्होंने इसी सदन में कहा था कि मैं सरकार में आऊंगा और सरकार में आने के बाद फुर्ण बेतन मैं दूंगा लेकिन अभी मानिय बितमंतरी जी है परवन्दन है केंडर में इनकी सरकार है और जिस तरीके से सरकार अभी हमने अखवारों में बेखा है जो कि हाई कोट से उसको जड्मेंट मिला सारे सिक्षों को कि समान बेतन समान नियोजी सिक्षा को मिला चाहिए उसको यह लो सुप्रिम कोट ले जाला है जो गोर अन्याय होगा सरकार का तो सरकारी ख़डाने से जाएगा लेकिन इन सिक्षकों के कमाई जो चन्द मुठी बरतर महा मिलता है वो अपने पॉकेट से सुप्रीम कोट में लाखों लाख खर्चा करना होगा हम आपसे आधरा करते हैं हजूर कि आप सारे कार्जों को अस्थागित करा ले मानिय सदस्चों से लाए ले कि इसमें क्या होना चाहिए तो उसको किया जाए हजूर चाहुद्री जी ने बड़ा महत्तों सवाल उठाया है इसलिए इस सवाल पर तो इस सदन में सरकार का उत्तर हो चुका है कि अगर मानिय उच्चिन्याले पटना का आदेश आएगा समान काम के लिए समान वेतन पर तो सरकार उसे लागू करेगी इसलिए आज में कार सघंदिया है मानिय पटना उच्चिन्याले के प्रैस्ला के अनुसार राज के नियोजी सिख्चों को समान कार के लिए समान वेतन देने का नियाय देश को सरकार जल से जल लागू करे चुकि यह लागू नहीं हो रहा है इसलिए सिख्चों में पूरी और निरासा है और पठन-पाथन का कार भी एक तरह से जो है प्रभावित हो रहा है हो गया वही बात दिलीबावि भी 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 बोले है है नहीं म्ल लगा कर देने परभावित बहुत बूरी तरह से हो रहा है इसलिए और सरकार सडत है कि नहीं समत है इसलिए बहुत ही महत्पुन भी से है चुकि बिहार में सिक्षा क्या अगर वही बात आफिक करें समझ गए